राजधानी जयपुर के आमेर में लालवास गांव स्थित सीआरपीएफ की रैपिड एक्शन फोर्स तिरासी बटालियन में शौर्य दिवस समारोह का आयोजन किया गया। कमांडेंट प्रवीण कुमार सिंह के नेतृत्व में शौर्य दिवस समारोह का आयोजन हुआ। कमांडेंट प्रवीण कुमार सिंह ने शहीद वाटिका पर शहीदों को पुष्प अर्पित कर याद किया। कमांडेंट प्रवीण कुमार सिंह ने बताया कि 9 अप्रैल 1965 के दिन कच्छ के रण में गुजरात में स्थित सरदार पोस्ट सीआरपीएफ के शूरमाओं के पराक्रम गाथाओं से सभी कार्मिकों को विस्तृत रूप से अवगत कराया गया कि उन्होंने कम संख्या में रहते हुए भी पाकिस्तान की एक पूरी ब्रिगेड का मुकाबला साहस के साथ किया। पाकिस्तान की एक ब्रिगेड को पीछे हटने को मजबूर कर दिया, जो सेना युद्ध के इतिहास में एक अनूठा उदाहरण है। इस दिन को पूरे भारतवर्ष में सीआरपीएफ की ओर से प्रत्येक वर्ष 9 अप्रैल को शौर्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। कमांडेंट ने सभी कार्मिकों को भविष्य में देश की रक्षा के लिए सर्वस्व न्यौछावर करने वाली परंपरा का निर्वहन करने का संकल्प दिलाया। तिरासी वाहिनी में सैनिक सम्मेलन का आयोजन कर कमांडेंट की ओर से जवानों को कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी गई। वाहिनी के शहीदों के परिवारजनों को शॉल भेंट कर सम्मानित भी किया गया। परिवारजनों को वाहिनी की ओर से किसी भी प्रकार की सक्षम सहायता प्रदान करने के लिए आश्वासित किया गया। शौर्य दिवस समारोह के क्रम में तिरासी बटालियन परिसर में अंतर समय खो खो प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। विजेता उप विजेता टीमों द्वारा उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को पारितोषिक देकर पुरस्कृत किया गया। साथ ही शाम को बड़ा खाना का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम में तिरासी बटालियन के कमांडेंट प्रवीण कुमार सिंह के द्वारा साथ द्वितीय कमान अधिकारी दीपक कुमार सिंह, द्वितीय कमान अधिकारी विकेश कुमार समेत सभी अधिकारी और जवानों ने भाग लिया।